नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बने नरेंद्र मोदी, बहत्तर मंत्रियों ने ली शपथ। लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे के बाद अब अठारहवीं लोकसभा का गठन हो गया है। पीएम मोदी ने राष्ट्रपति भवन में सात बजकर पंद्रह मिनट पर प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। नरेंद्र मोदी ने रविवार को लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है। पीएम मोदी वाराणसी से लगातार तीसरी बार चुनाव जीते हैं। पीएम मोदी के बाद कैबिनेट मंत्री के रूप में राजनाथ सिंह ने पद और गोपनीयता की शपथ ली है। राजनाथ सिंह ने लखनऊ से जीत दर्ज की है। वहीं पिछली सरकार में राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री रहे थे। इसके बाद अमित शाह ने कैबिनेट मंत्री के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ ली। बता दें, अमित शाह गुजरात के गांधीनगर से रिकॉर्ड मतों से जीत हासिल की थी। इसके बाद पिछली सरकार में सड़क और परिवहन मंत्री रहे नितिन गडकरी ने केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली है। गडकरी ने नागपुर लोकसभा सीट से चुनाव जीतकर आए हैं। वहीं बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे जेपी नड्डा ने भी कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली है। वहीं मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान ने भी केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली है। पाकुड़ के गांवों में फैला डायरिया, तीस लोगों का चल रहा इलाज। पाकुड़ जिले के अमरापाड़ा और लिट्टीपाड़ा प्रखंड के दो गांवों में डायरिया फैल गया है। अमरापाड़ा के बड़ा बास्को गांव में डायरिया से करीब 25 लोग बीमार हैं। वहीं लिट्टीपाड़ा के छोटा चटकम के पहाड़िया टोला की दो बच्चे समेत छह लोग पीड़ित हैं। बताया जा रहा है कि साफ पानी पीने की सुविधा नहीं होने के कारण इन दोनों गांवों के लोग झरने का पानी पी रहे थे। इसी कारण ये लोग डायरिया की चपेट में आ गए हैं। बड़ा बास्को गांव में डायरिया फैलने की सूचना पर स्वास्थ्य विभाग की टीम को तत्काल गांव भेजी गई है। मामले को गंभीरता को देखते हुए civil surgeon doctor Mantu Tekriwal भी बड़ा बास्को गांव पहुंचे और स्वास्थ्य कर्मियों को मरीजों के बेहतर इलाज का निर्देश दिया है। पश्चिमी सिंहभूम के झीकपानी में पुलिस ने नक्सली कैंप किया ध्वस्त। नक्सलियों के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। अभियान के दौरान पुलिस ने टोटो थाना क्षेत्र के रेगड़ा हातू व तुम्बा हाका के बीच सेकरपी के जंगल में नक्सली कैंप मिला। पुलिस ने कैंप को ध्वस्त कर बड़ी मात्रा में हथियार बरामद किया है। आपको बता दें कि प्रतिबंधित भाकपा माओवादी नक्सली संगठन के विरुद्ध विगत 10/10/2023 से जिला पुलिस Jharkhand जगुआर कोबरा बटालियन और सीआरपीएफ द्वारा कोल्हान के जंगलों में अभियान चलाया जा रहा है। भाकपा माओवादी नक्सली संगठन के शीर्ष नेता मिसिर बेसरा, अनमोल मोछू, चमन कांडे, अजय महतो, सांगेन अंगरिया, अश्विनी अपने दस्ता के सदस्यों के साथ सक्रिय हैं। माओवादियों के विध्वंसक कार्य को रोकने के लिए उनके खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें पुलिस बल को अब तक कई सफलताएं मिल चुकी है। इतनी बड़ी मात्रा में हथियार व सामान बरामद होने से पुलिस की बड़ी सफलता के तौर पर देखा जा रहा है।
राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी धरती आबा को श्रद्धांजलि। धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा की पुण्यतिथि पर रविवार को बिरसा समाधि स्थल पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने श्रद्धांजलि अर्पित की है। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा है कि भगवान बिरसा मुंडा की बहादुरी, साहस और संघर्ष से हमें प्रेरणा मिलती है, जिन्होंने सिर्फ 25 साल की उम्र में अंग्रेजी सत्ता के खिलाफ संघर्ष किया। बिरसा मुंडा के संघर्ष ने पूरे देश को प्रेरणा दी है। इससे पूर्व समाधि स्थल पर राज्यपाल को पुलिस के जवानों ने गार्ड ऑफ ऑनर दिया है। वहीं मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा ने ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ जल, जंगल, जमीन की सुरक्षा की लड़ाई लड़ी। उन्होंने यहाँ के आदिवासी मूलवासियों के हक, अधिकार व अस्मिता की लड़ाई लड़ी है। Jharkhand एक बार फिर भीषण गर्मी की चपेट में। Jharkhand में प्री मानसून की बारिश 13 जून से हो सकती है, जबकि मानसून की बारिश 15 से 16 जून के बाद ही शुरू होने की उम्मीद है। यह संताल परगना के रास्ते Jharkhand में प्रवेश करेगा। मानसून की बारिश अरब और बंगाल की खाड़ी से आती है। Jharkhand में आमतौर पर बंगाल की खाड़ी से ही मानसून की बारिश शुरू होती है। अरब सागर में मानसून की गतिविधि तेज है और कई राज्यों में समय से पहले पहुंच गया है, जबकि बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसून की बारिश थोड़ी कमजोर है। अगर हवा की स्थिति अनुकूल रही तो 15 से 16 जून के आसपास Jharkhand में मानसून की बारिश शुरू हो सकती है। बिहार में इससे एक दो दिन पहले भी मानसून की बारिश शुरू होने की उम्मीद है। इधर Jharkhand एक बार फिर भीषण गर्मी की चपेट में आ गया है। राज्य के दो से तीन जिलों को छोड़कर सभी जिलों का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चल रहा है। रविवार को सबसे अधिक गर्म पलामू रहा है। दस लाख के इनामी नक्सली रवि गांझू को पुलिस ने पकड़ा। गुमला पुलिस ने भाकपा माओवादी के 10 लाख रुपए के इनामी सब जोनल कमांडर शंभू गांझू उर्फ रवि गांझू को गिरफ्तार कर रविवार को जेल भेज दिया है। रवि गांझू का घर चतरा जिला के टंडवा थाना स्थित हुम्बी सराढू गांव में है। पुलिस ने उसे घाघरा थाना क्षेत्र के दीरगांव स्थित झलकापाट करासिली जंगल से गिरफ्तार किया है। उसके ऊपर चतरा, लातेहार, गुमला में एक दर्जन से अधिक मामले दर्ज हैं। वर्ष 2019 से पुलिस उसे खोज रही थी। वह भाकपा माओवादी के सैक सदस्य छोटू खेरवार के दस्ते के साथ घूमता था। साथ ही सैक सदस्य बिरसाई उर्फ साकेत का बॉडीगार्ड भी रह चुका है। इधर गुमला जिले में भाकपा माओवादी संगठन के कमजोर होने के बाद रवि गांझू को गुमला जिले में संगठन को मजबूत करने और विस्तार करने की जिम्मेदारी मिली थी। मोदी सरकार 3.0 के गठन पर दुमका में मना जश्न। देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में मोदी सरकार 3.0 के गठन से भाजपाइयों में खुशी की लहर व्याप्त है। कार्यकर्ताओं ने रविवार की शाम दुमका शहर सहित विभिन्न इलाकों में जमकर आतिशबाजी की है। अबीर गुलाल लगाया और लड्डू बांटकर खुशियों का इजहार किया है। भारतीय जनता पार्टी की जिला इकाई ने टीन बाजार चौक पर नरेंद्र मोदी के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने पर आतिशबाजी कर एक दूसरे को गुलाल लगाकर खुशियां जाहिर की है। वहीं पूर्व मंत्री डॉक्टर लुइस मरांडी समेत सभी कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे को गुलाल लगाया। पूर्व मंत्री डॉक्टर मरांडी ने कहा है कि नरेंद्र मोदी के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने से लोगों में काफ़ी खुशी है। मौके पर पूर्व जिला अध्यक्ष मनोज शाह भी मौजूद थे।
आज से नदियों से बालू उठाव को लेकर रोक। सोमवार 10 जून से एनजीटी की रोक लगाए जाने से नदियों से बालू उठाव पर प्रतिबंध लग जाएगा। यह प्रतिबंध 15 अक्टूबर तक जारी रहेगा। इस अवधि में नदियों से बालू उठाव पर पूरी तरह से प्रतिबंध रहेगा। जून महीने से ही बरसात का मौसम शुरू होता है, जो अक्टूबर महीने तक जारी रहता है। बरसात के समय नदियों का जलस्तर बढ़ जाने से नदियों से बालू उठाव बंद रखने के लिए प्रतिवर्ष एनजीटी के पारित आदेश पर जिले में रोक लगा दी जाती है। रानीश्वर प्रखंड क्षेत्र में प्रमुख दो ही नदियां हैं जिससे बालू उठाव किया जाता है, जिनमें से मयूराक्षी व सिद्धेश्वरी नदी है। बता दें, वर्ष 2016 के बाद से यहाँ की नदियों के बालू घाटों की बंदोबस्ती नहीं हो सकी है। Jharkhand में सुबह सात बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक संचालित होंगे स्कूल। राज्य में अत्यधिक गर्मी को देखते हुए सभी कोटि के विद्यालयों के संचालन समय में बदलाव किया गया है। कक्षा केजी से लेकर बारहवीं तक की कक्षाएं पंद्रह जून तक सुबह सात बजे से पूर्वाह्न साढ़े ग्यारह बजे तक संचालित होगी। इसके उपरांत सभी कक्षाएं अपने पूर्व निर्धारित समय पर संचालित होगी। इसको लेकर सरकार के संयुक्त सचिव नंद किशोर लाल ने सभी जिला को पत्र भेजकर यह आदेश तत्काल प्रभाव से लागू करने को कहा है। बता दें कि वर्तमान में सभी कोटि के स्कूलों को केजी से कक्षा आठ तक की कक्षाएं सुबह सात बजे से पूर्वाह्न साढ़े ग्यारह बजे तक तथा कक्षा नौ से ऊपर की कक्षाएं सुबह सात से मध्याह्न बारह बजे तक संचालित हो रहे थे, लेकिन अचानक गर्मी के प्रभाव के दृष्टिगत रखते हुए उपरोक्त सभी कोटि के विद्यालयों के समय सारणी में बदलाव किया गया है। लातेहार से पुलिस ने पाँच लाख के अफीम जब्त की। लातेहार जिले के चंदवा पुलिस ने पाँच पॉइंट पाँच छः सात किलो अफीम के साथ शनिवार को एक तस्कर को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार तस्कर राजकुमार उरांव कोलकोले लावालंग चतरा का रहने वाला है। बताया जा रहा है कि बरामद अफीम का बाजार मूल्य पाँच लाख रुपए है। यह जानकारी लातेहार एसडीपीओ अरविंद कुमार ने रविवार को प्रेस वार्ता में दी है। एसडीपीओ ने बताया है कि लातेहार एसपी अंजनी अंजन को गुप्त सूचना मिली थी कि अवैध मादक पदार्थ लेकर एक तस्कर चंदवा थाना क्षेत्र के सुभाष चौक स्थित बस स्टैंड के पास खड़ा है। सूचना की जानकारी मिलने पर छापेमारी दल का गठन कर छापेमारी किया गया, जिसमें चंदवा बस स्टैंड के पास खड़ा एक संदिग्ध व्यक्ति की तलाशी ली गई, जिसके पास से काले व सफ़ेद रंग के प्लास्टिक में कुल छह पैकेट अफीम बरामद हुआ है। गोड्डा में अवैध खनन रोकने को लेकर जांच अभियान तेज। गोड्डा जिले में लगातार हो रहे अवैध खनन रोकने के लिए डीसी जिशान कुमार ने अधिकारियों को सघन जांच अभियान चलाने का निर्देश दिया है। डीसी रविवार को समाहरणालय स्थित कार्यालय में खनन टास्क फोर्स की बैठक कर रहे थे। उन्होंने जिला खनन पदाधिकारी, एसडीओ व सभी सीओ को आपसी समन्वय बनाकर अवैध खनन करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का आदेश दिया है। कहा है कि पुलिस, परिवहन व खनन विभाग संयुक्त रूप से अभियान चलाए। बैठक में SP Nathu Singh Meena, Godda SDO Baidyanath Oraon, SDPO JPN Chaudhary, जिला परिवहन पदाधिकारी कंचन कुमारी भुदोलिया, खनन पदाधिकारी सन्नी कुमार सहित सभी सीओ व थाना प्रभारी मौजूद थे।
कल्पना सोरेन ने भगवान बिरसा मुंडा को दी श्रद्धांजलि। विधायक कल्पना सोरेन ने भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर कहा है कि हमारा शीश झुकेगा तो सिर्फ हमारे पुरखों के समक्ष। भगवान बिरसा मुंडा के बलिदान और संघर्ष ने आदिवासी समाज समेत पूरे विश्व में आत्मसम्मान और गरिमा की भावना को प्रबल किया है। आज वे पूरी दुनिया के शोषित और पीड़ित लोगों के लिए प्रेरणा के स्रोत हैं। कल्पना मुर्मू सोरेन ने भी अपने पति व पूर्व सीएम हेमंत सोरेन के एक्स हैंडल के जरिए पुण्यतिथि पर बिरसा मुंडा को याद किया है। कल्पना ने एक्स पर दो पोस्ट किया है, हर अन्याय के खिलाफ उलगुलान, यही पुरखों का रास्ता है। भगवान बिरसा मुंडा, उनके दिखाए मार्ग पर हम सदैव आगे बढ़ेंगे, तानाशाहों के समक्ष झुकेंगे नहीं। धरती अब्बा भगवान बिरसा मुंडा के बलिदानी दिवस पर सत सत नमन। Jharkhand के वीर शहीद अमर रहे, जय Jharkhand. दूसरे पोस्ट पर कल्पना ने लिखा है कि धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा के शहादत दिवस पर सत सत नमन। मोदी सरकार में कैबिनेट मंत्री बने अन्नपूर्णा देवी। अन्नपूर्णा देवी के केंद्र में कैबिनेट मंत्री बनने के बाद क्षेत्र की उम्मीदें बढ़ गई है। खासकर इलाके में रोजी रोजगार का बड़ा साधन विकसित करने व पलायन रोकने अन्नपूर्णा के लिए बड़ी चुनौती होगी। साथ ही कोडरमा संसदीय क्षेत्र के कोडरमा व गिरिडीह में एक तरफ से बदहाल हो चुके माइका उद्योग को पुनर्जीवित करना व पत्थर उद्योग को पटरी पर लाना भी उनके लिए चुनौती होगी। इन मुद्दों पर लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान विपक्ष हमलावर था। विपक्ष के सीधे हमले व कुछ जगहों पर उठे विरोध के स्वर के बावजूद अन्नपूर्णा देवी ने कोडरमा में अपने प्रतिद्वंदी इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार विनोद सिंह को भारी मतों से हरा दिया है। इस बड़ी जीत के बाद से अन्नपूर्णा का कद राजनीति में और बढ़ गया है। जेबीवीएनएल का बिजली चोरों पर एक्शन। Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड का बिजली चोरों व बकायेदारों के विरुद्ध चलाया जा रहा अभियान सख्त हो गया है। अभियान के क्रम में कड़ी कार्रवाई निरंतर जारी है। इसे लेकर सभी स्थानों पर छापेमारी दल गठित कर गांव से लेकर शहरी क्षेत्र में कार्रवाई की जा रही है। गठित दल जहां बकायेदारों उपभोक्ताओं को बिल जमा करने का निर्देश दे रहा है, वहीं चोरी करते पकड़े जाने पर कार्रवाई भी कर रहा है। जेबीवीएनएल ने मई माह में डाल्टनगंज विद्युत आपूर्ति प्रमंडल में कुल चार सौ इकहत्तर छापेमारी की है, जिसमें एक सौ अठारह लोगों पर बिजली चोरी की प्राथमिकी संबंधित थाना में दर्ज की गई है। चाईबासा के कुसमुंडा गांव में हाथी ने वृद्ध को कुचला। पश्चिमी सिंहभूम जिले के कुमारडुंगी प्रखंड के कुसमुंडा गांव में शौच के लिए गए सड़सठ वर्षीय दिव्यांग वृद्ध की हाथी ने कुचलकर जान ले ली है। पुलिस ने सदर अस्पताल चाईबासा में पोस्टमार्टम कराकर शव को रविवार को परिजनों को सौंप दिया है। मालूम हो कि इस क्षेत्र में लगातार हाथियों का आना जाना लगा हुआ है। कुछ दिन पूर्व भी हाथी देखने को मिला था। ग्रामीणों ने इसकी शिकायत वन विभाग से की थी, लेकिन वन विभाग की ओर से किसी तरह का समाधान नहीं किया गया। ग्रामीणों ने बताया कि वन विभाग की ओर से टॉर्च लाइट की व्यवस्था करने को लेकर बार बार कहा गया, लेकिन अभी तक व्यवस्था नहीं होने से इस तरह की घटना सामने आ रही है। हाथी से जान जाने की यह पहली घटना नहीं, इससे पहले भी कई बार मौतें हो चुकी है। इससे ग्रामीण में भय बना हुआ है। धन्यवाद।